यहाँ धोलेश्वर महादेव का बोलता है।
चिता की आग और राख ठंडी हो चुकी है। ये वो आत्माएं हैं जो पंचतत्वों में विलीन हो चुकी हैं, जिनकी मृत्यु morbi की उस ब्रिज दुर्घटना में हुई, जो उसकी चपेट में आए, डूब कर मर गए, चोट खाकर मर गए। संख्या इतनी ज्यादा थी कि वो तस्वीर आपको कब्रिस्तान में भी वैसी ही दिखाई पड़ेगी, शमशान में ही वैसी दिखाई पड़ती। morbi के शमशान में यहाँ चार लोगों को जो है अंतिम संस्कार यहाँ पर हुआ, नदी के ठीक दूसरी तरफ वहां पर भी अंतिम संस्कार हुआ और इसके साथ आसपास के दूसरे जो इलाके हैं वहां पर भी लोगों का अंतिम संस्कार किया गया। आप समझ सकते हैं कि कल morbi के लिए कितना दुखद दिन रहा होगा। कब्रिस्तानों में भीड़, शमशान पर भीड़, लोग अपनों को विदाई देने आ रहे थे जो इस दुर्भाग्यपूर्ण घटना का शिकार हो गए। जो आप यहाँ देख रहे थे इस पार, नदी के उस पार, कभी ऐसा होता है कि आमतौर पर रोजमर्रा पे ऐसी कोई चीजें दिखाई दे? और क्या कुछ आप देख रहे थे जो लोग आ रहे थे, कहाँ कहाँ से लोग आ रहे थे?
वो गांव गांव में से सब लोग आ रहे थे लेकर और बाजू में से भी लेकर आ रहे थे। और चार आदमी इधर है, बाकी सभी साथ में सामने गया है सात आदमी लोग को, और नीचे भी जलाया हुआ है उसने।
कितने बजे से शुरू हुआ था ये सब?
ये शाम को झूला तो शाम को छः छः चालीस बजे च- गिर गया था
हम्म, जी।
शाम को।
उसके अगले दिन यहाँ आना शुरू हुए लोग।
हाँ, वो झूला के तो सुबह आने लगा, सब चला गए ना तो आने लगा इधर। तो इधर मेरे पास चार आदमी आया चलाने के लिए, बाकी सब उधर सामने गया है, वेजिटेबल के पास है शमशान, उधर गया है।
सुबह से लेकर शाम तक कब्रिस्तानों के बाहर भीड़ थी, शमशान पर भीड़ थी, लोग अपनों को लेकर के आ रहे थे। आंखों में आंसू, गमगीन विदाई। ये तस्वीर morbi की है, जहां भ्रष्टाचार का जो आरोप लग रहा है, नेग्लिजेंस का जो आरोप लग रहा है और ऐसे तमाम सारे आरोप लग रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर नुकसान उन परिवारों का हुआ है जिन्होंने अपनों को खोया है। morbi के इस शमशान घाट से संजय कुमार के साथ मैं आशुतोष मिश्रा, आज तक।